शालिनी, मैंने तुमको सुबह से ये एक्सेल का एक print निकालने के लिए दिया है और तुम देखो दो तीन पेजों पर इस print को निकाल लो, जबकि ये एक ही पेज पे आना है। तुमको page setup करना नहीं आता है।
सॉरी सर, मैंने आज सुबह से बहुत कोशिश की है, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि एक्सेल में page setup कैसे करते हैं।
तो देखो, अगर आपके पास भी इस तरह की एक एक्सेल शीट है जो अभी आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हो, जिसमें कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही कॉलम बने हुए हैं और जब भी आप उसको print करने के लिए जाते हो और वो इस तरह से एक से ज़्यादा पेज पे आता है, यानी उसके जो कॉलम की विड्थ है वो सिंगल पेज पे नहीं आती है, तब आपके लिए जानना ज़रूरी है page setup. अगर अब भी आप page setup को लेके कंफ्यूज्ड हैं, आप सोच रहे हैं कि भाई एक्सेल में हमने डेटा तो बना लिया है लेकिन वो एक पेज पे कैसे आए। अब देखो, नॉर्मली लोग क्या करते हैं, एक पेज पे डेटा लाने के लिए इन कॉलम्स की जो विड्थ है उसको कम करते हैं और धीरे धीरे करके के ये सारी सेटिंग को ख़राब कर लेते हैं जो उन्होंने बहुत मेहनत करके बनाई है। तो ये वीडियो देखने के बाद में आप page setup के मास्टर बनने वाले हैं। पूरा वीडियो देखिएगा, सारे कंफ्यूजन, एक एक ऑप्शन आपको बहुत क्लियर करके मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले हमें page setup को समझना होगा। देखो, जब एक्सेल में हम कुछ डेटा शीट बनाते हैं तो यहाँ पे कोई पेज तो हमें दिखाई देता नहीं है, जैसे एम एस वर्ड में दिखता है कि हम कुछ बना रहे हैं तो हमें पेज दिखेगा। अब जब पेज नहीं दिख रहा है, आपने अपना डेटा बना लिया है, उस कंडीशन के अंदर इस page setup को समझना बहुत ज़रूरी है। एक्सेल के अंदर ये एक सबसे बड़ी चीज़ है, फॉर्मूले के बाद में आपको print निकालने से पहले page setup आना आवश्यक है। तो देखिए, समझते हैं कुछ। सबसे पहले अगर आपके पास जो भी एक्सेल है उसको एक बार देख लीजिए कि उसमें print कमांड देने के लिए कहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। अगर आप पुराना एक्सेल यूज़ कर रहे हो तो ऑफिस बटन दिया होगा वहाँ पे, जैसा भी आप स्क्रीन पे देख रहे हो, और अगर नया एक्सेल यूज़ कर रहे हो तो ये फाइल मेन्यू का ऑप्शन दिया गया होगा। अब फाइल मेन्यू में यहाँ पे print का ऑप्शन होगा। ये print के ऑप्शन पे जाके भी आप print प्रीव्यू चेक कर सकते हो कि भाई print निकलने से पहले आपका जो पेज है वो कैसा आपको दिखाई देगा। तो अभी जैसे मैं चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये कुछ कॉलम है। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर नंबर और डाल देता हूँ ताकि आपको अच्छे से पता चले कि आखिर हम कहाँ पे दिक्कत कर रहे हैं, मतलब print निकलने में कहाँ पे परेशानी आ रही है। सो देखो, यहाँ पे कुल मिला के तेरह कॉलम है और जब हम print करने जाते हैं इस फाइल को इस तरह से, तो आप देखो केवल पाँच जो कॉलम है वो एक पेज पे आ रहे हैं। बाकी अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा तो आप देखो थर्टी नाइन पेज पूरे यहाँ पे क्रिएट कर दिए गए हैं और बाकी आप देखो कि बारह तेरह अलग पे आ रहे हैं, उसके अलावा कुछ और कॉलम अलग पे आ रहे हैं। अब क्या करना है कि ये सारे कॉलम एक हेडर पे हमको सिंपल बन के मिल जाएं, तो उसके पहले सबसे पहले तो ये कर लो कि आपको print निकालने के लिए बार बार वहाँ ना जाना पड़े, तो ये क्विक लॉन्च बार में आ जाओ और यहाँ पे आपको print प्रीव्यू एंड print का ऑप्शन दिखेगा। ये क्विक एक्सेस टूल बार भी हम इसे कहते हैं, ताकि आपको बार बार आपके print वाले ऑप्शन पे ना जाना पड़े। तो सबसे पहली सेटिंग तो ये कर लो।
अब जैसे ये सेटिंग आप यहाँ से करोगे तो यहाँ पे आपको ऊपर ये जो आइकन दिख रहा है ये print प्रीव्यू एंड print का है। इस पर क्लिक करते ही ये ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब नए वाले एक्सेल में तो देखो यहाँ पे इस तरह का मेन्यू मिलेगा, और अगर पुराना एक्सेल यूज़ कर रहे हो आप कोई भी, तो ये page setup का ऑप्शन आपको मिलेगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये page setup का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो अब देखो कोई भी एक्सेल यूज़ कर रहे हो आप, चाहे एक्सेल 2007 हो चाहे आपका लेटेस्ट 365 हो, सब में आपको ये page setup का डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। इसमें कुछ चीज़ें हैं समझने वाली, उनको गौर से समझ लो। ये जितनी टेंशन है आपकी सब खत्म होने वाली है। एक्सेल के अंदर आपको मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पे जैसे आप page setup पे जाओगे तो यहाँ पे सबसे पहले पेज दिखाई देगा और पेज के नीचे आपको ओरिएंटेशन का ऑप्शन मिलेगा। अब ये ओरिएंटेशन क्या होता है, देखो एक पेज होता है ऐसे खड़ा, सीधा आपने ले लिया, और एक पेज आपने इस तरह से लैंडस्केप कर लिया। तो जब हम इस तरह के print निकालते हैं जिसमें ज़्यादा कॉलम होते हैं, उसमें हम ओरिएंटेशन को चेंज कर देते हैं और पोर्ट्रेट से लेके हम इसको लगा देते हैं लैंडस्केप पे। ठीक है, इसके बाद आता है ऑप्शन स्केलिंग का। अब जब आप स्केलिंग की बात करते हैं तो वही चीज़ आ जाती है कि जब आप पेज को क्या करते थे, कॉलम को छोटा बड़ा करके एक ही जगह पे फिट करने की कोशिश करते थे, ये वही ऑप्शन है। देखो यहाँ पे स्केलिंग पे क्या होगा, जो आपके डेटा एक बड़े पेज के ऊपर print हो रहा है वो एक छोटे पेज के ऊपर आ जाएगा। उदाहरण के लिए सबसे पहले तो मैं लैंडस्केप करके इसको ओके करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसे मैंने लैंडस्केप किया तो क्या हो गया, पेज जो अभी पोर्ट्रेट पे print हो रहा था अब वो इस तरह से print होगा। लेकिन अभी भी आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमारे जो पेज था उसके अंदर तेरह, बारह तेरह कॉलम थे। मैं एक बार देख लेता हूँ कितने थे, तेरह कॉलम थे। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पे नौ ही आ रहे हैं, बाकी के जो चार कॉलम है वो कहीं और दूसरे पेज पे जाके print हो रहे हैं। अभी भी सेटिंग ठीक नहीं है। तो इसके लिए आपको स्केलिंग का इस्तेमाल करना होगा। स्केलिंग को थोड़ा सा समझ लेते हैं, दोबारा से page setup के ऑप्शन पे जाते हैं। अब यहाँ पे अभी जो स्केलिंग है वो सौ परसेंट है। अभी इसी स्केलिंग को आप अगर कम कर देते हो, मैं इसको कर देता हूँ मानो इसका आधा फिफ्टी परसेंट, तो क्या असर पड़ेगा आपके पेज प्रीव्यू पे। इसे यहाँ से ओके करते हैं। अब देखो स्केलिंग आपकी फिफ्टी परसेंट हो गई। तो अभी क्या हुआ कि तेरह कॉलम तो आ गए, लेकिन जगह बहुत ज़्यादा छूट गई है। अब बहुत लोग अगर थोड़ी बहुत आपको चाहिए गुंजाइश तो आप यहाँ से मैनुअल स्केलिंग करके इसको जैसे 90 या 80 पे आप सेट करोगे तो आपका जो कॉलम है वो आपको धीरे धीरे करके सेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं कि एक बार में मुझे नहीं पता कि मुझे क्या स्केल बनाना है क्या नहीं, एक्सेल खुद खोज ले उसको। क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पांच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको print करके मिलेंगे, एक फ्री ओ और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा, जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके PC पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60 परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पाँच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। और एक ही पेज पे print आ जाए तब page setup पे आपको जाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है फिट टू वाले ऑप्शन पे। अब जैसे आप फिट टू ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें दिखेंगी। एक तो जो पहला ऑप्शन मिलेगा पेज वाइड बाई टेलिंग, मतलब एक तो आपको वाइड और टेल दोनों का आपको ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल पहले वाले में वन भर देना है, यानी मेरी जो ऊपर का जो बैनर है, जो हेडर है, उससे फिट करो, नीचे वाला सेक्शन कितना भी आगे चला जाए मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। सो यहाँ पे अगर आपका डेटा बहुत ज़्यादा लंबा है और आप सिर्फ चाह रहे हो कि हेडर से फिट हो जाए, बाकी तो मैं जितना नीचे चला जाए मुझे कोई समस्या नहीं है। अगर इसको कर दोगे तो बताऊंगा क्या होने वाला है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। सो यहाँ पे आपको वन भरना है और यहाँ से जैसे आप ओके करेंगे तो आपका जो पूरा मैटर है आप देखो सिंपल एक ही पेज पे आ जाएगा। तेरह के तेरह कॉलम अपने आप से फिट हो गए। अब कुछ लोग गलती क्या करते हैं page setup में इस वाले ऑप्शन पे जाके, अब इसमें भी अगर आपने वन भर दिया क्या होगा, तो एक्सेल क्या करेगा, आपको पूरा डेटा श्रिंक करेगा, इधर से भी कर देगा, नीचे से भी कर देगा और साइड से भी कर देगा और एक ही पेज पे ले आएगा। देखो दोनों में मैंने एक एक भरा और जैसे मैं ओके करूंगा तो क्या होगा, आपका पूरा का पूरा डेटा उसने क्या कर दिया, एक ही पेज पे आके फिट कर दिया। ये गलती मत करना बस, क्योंकि ये गलती करोगे तो बहुत ज़्यादा, अब ये print निकालोगे तो कैसे समझ में आएगा। तो सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे सिर्फ एक भरना है और इसको यहाँ से हटा दो, ब्लैंक छोड़ दो इसको और ओके कर दो। तो अभी आप देखो आपका जो डेटा है बिल्कुल फिट हो गया, केवल चौदह पेज में, यानी फोर्टीन पेज के अंदर ये डेटा आपका आ गया है। अब इसमें और क्या ऑप्शन हमको मिल जाता है, और ऑप्शन हम देख लेते हैं। अब आ जाता है अगला जो ऑप्शन है वो है मार्जिन का। मार्जिन क्या होता है, पेज के दोनों साइड से आपको बराबर बराबर जगह मिल जाती है। ये चारों तरफ जो आप जगह देख रहे हो ना, print होने के बाद में ये जगह आपकी खाली बचेगी। अभी मार्जिन आप और बढ़ाना चाहते हो तो अपने हिसाब से बढ़ा लो, अगर घटाना चाहते हो तो घटा लो। अभी जो मार्जिन है लेफ्ट और राइट से, ये वाली साइड से और ये वाली साइड से, वो 1.8 है। आप चाह रहे हो कि थोड़ा सा और कम हो जाए तो हमको दोनों साइड से इसको 1 1 कर देंगे। तो अभी आप देखना पीछे प्रीव्यू के ऊपर नज़र आप रखोगे तो आपको दोनों साइड से और जगह मिल जाएगी। और आपके डेटा को अगर कॉलम आपको लग रहा है ना और छोटे आ रहे हैं तो मार्जिन को कम कर दो, बढ़ाना नहीं है। मार्जिन बढ़ाओगे तो वाइट बॉर्डर आपको एक्स्ट्रा दिखाई देगा, तो मार्जिन को कम कर देना है। ऊपर नीचे से भी लग रहा है कि मुझे और पेज बचाने, देखो यहाँ पे डेटा पंद्रह पेज में आ रहा है, जैसे हमने मार्जिन बढ़ाया तो आगे पेज लेंथ अपने आप बढ़ जाएगी। तो ऊपर नीचे से भी आपको मार्जिन और कम कर देना, मार्जिन वाले सेक्शन पे चले जाना है और टॉप मार्जिन भी वन कर देते हैं और बॉटम मार्जिन भी यहाँ से वन कर देते हैं। देखो अब हमने चारों तरफ से मार्जिन को कम कर दिया तो डेटा आपका अपने आप से फिर से चौदह पेज पे चला गया। तो ये हो गई आपकी मार्जिन वाला सेक्शन, जिसमें हम print निकालने से पहले चारों तरफ की जो स्पेस है उसको कम करते हैं। अब यहाँ पे देखो इसके बाद आ जाता है हेडर फुटर का ऑप्शन। अब जैसे मैंने आपको बताया हेडर का मार्जिन हमने ज़ीरो कर रखा है। अगर हम यहाँ पे पेज नंबर या कुछ डालेंगे, जैसे पेज वन बाई वन, तो देखो यहाँ हमको इस तरह से नीचे दिखाई देने लग जाएगा। अब ये पेज एक से लेके चौदह तक की शीट में ये डेटा चार्ट है और यहाँ पे आप पेज नंबर भी डाल सकते हो, अपने फाइल का नाम भी डाल सकते हो। देखो page setup में जाके क्या क्या आप कर सकते हो हेडर फुटर में। यहाँ पे देखो इतने सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो ये आपके फाइल का नाम आ गया, ये उसका पाथ आ गया कि अगर आप print निकाल रहे हो उस फाइल को रख दे रहे हो तो कहाँ पे आपने वो रखी है, डेट आ जाएगी। इसके बाद ये देखो पेज नंबर के बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं कि पेज वन आ जाएगा, शीट का नाम आ जाएगा, आपकी फाइल का नाम आ जाएगा। ये सारी चीज़ें आप अलग-अलग डाल सकते हो। इसके बाद में यहाँ पे आ जाता है शीट का ऑप्शन। अब इसको थोड़ा सा अलग तरह से मैं आपको समझाऊंगा क्योंकि ये print एरिया का ऑप्शन है। तो देखो इसमें क्या आपको मिलेगा, यहाँ पे इसमें आता है ऊपर print एरिया, नीचे row to repeat at top और column to repeat at left. ये बड़ी अच्छी चीज़ है, इसको समझना है आपको। तो यहाँ पे आपको देखना क्या है, ये जो हेडर है ये केवल पहले ही पेज पे आ रहा है, ये हर पेज पे आपको नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन कभी-कभी परेशानी होती है कि आपने बारह चौदह पेज print कर रखे हैं, बार-बार आपको जाके देखना पड़ेगा कि भाई ये जो कॉलम था इसके ऊपर आपने क्या लिखा था, ये, ये जो कॉलम था इसके ऊपर क्या लिखा हुआ था, तो फिर आपको पहले वाले उस पर जाना है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये जो हेडर है ये सारे पेज पे मुझे डिस्प्ले करे, तो page setup पे चले जाइए और शीट के ऑप्शन पे चले जाइए। यहाँ पे row to repeat at top के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो अभी ये वर्क नहीं करेगा क्योंकि हमने page setup ओपन कर रखा है, तो इसको हम जाके पीछे चले जाते हैं और हम जाएंगे पेज लेआउट पे। अब यहाँ भी हमको page setup दिख जाएगा। देखो यहाँ हमको मिलेगा print टाइटल्स का ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है और ये देखो वही page setup का ऑप्शन फिर से आ गया। अभी यहाँ पे row to repeat at top वाले ऑप्शन पे इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो ये एक एरो अलग तरह का बन जाएगा। इस एरो से ये ऊपर वाले दोनों सेल्स को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। पूरी की पूरी हमने जो रो है दोनों ऊपर वाली सेलेक्ट कर ली। फिर इस एरो पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ओके करेंगे। अब दोबारा से हम print प्रीव्यू को एक बार चेक करेंगे तो आप देखो अभी पेज तो हमारे पंद्रह हो गए हैं, लेकिन जब मैं हर पेज पे जाऊंगा तो हर पेज पे जो ऊपर वाला हेडर है वो print होना शुरू हो जाएगा। तो इससे एक बड़ा फ़ायदा होगा कि आप चौदह नंबर वाले पेज पे भी हो या बारह पे हो या आठ पे हो, तो आपको पता चलता रहेगा कि ऊपर मैंने कौन सा जो हेडर था वो लिया था और इस कॉलम में क्या डेटा है। ठीक है, अब ये आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी चलो हम यहाँ पे पेज लेआउट हुई इन ऑप्शंस को हमने समझा था। अब आ जाते हैं print एरिया के ऑप्शन पे। देखो print एरिया क्या करता है, print एरिया में सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलता है कि अभी मैंने यहाँ पे कुछ डेटा रफली लिख रखा है। ठीक है, अब ये मैंने पच्चीस लिखा या दो सौ बावन लिखा, रफली कुछ मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ और अचानक से मैंने print निकालने के लिए printer को कमांड दे दी। तो अब देखो क्या होगा कि printer क्या कर रहा है, इंटायर शीट को print कर रहा है, ना कि सिर्फ मेरे डेटा को। तो ये जो रफ डेटा है ये यहाँ पे भी आ गया।
अभी कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोगों ने कोई कलर मानो यहाँ पे डाल दिया, कुछ भी डाल दिया, तो वो क्या होता है, उनको हटाना पड़ता है। अब मेरे को ये डेटा भी रखना है और केवल यही print करना है, तब हम क्या करते हैं, अपनी शीट के लिए print एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं। सो print एरिया सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और सेट print एरिया पे जाना है। अब मानो मुझे यहाँ से स्टार्टिंग से लेके ये 26 तक का ही एरिया print करना है, बाकी का एरिया print नहीं करना है। सो सिर्फ मैं ये सेलेक्ट करूँगा और इसके बाद सेट print एरिया पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी आप देखो यही print एरिया मेरा सेलेक्ट हो जाएगा। जब मैं print करने जाऊंगा तो सिर्फ इतना ही एरिया print होगा, बाकी कोई भी जो रफ काम आपने किया है या कोई और शीट में कुछ और डेटा है वो नहीं आएगा। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि हमको print एरिया को क्लियर करना है, हमें कुछ और print करना है, ठीक है, वो भी हो सकता है। चलिए बैक जाते हैं। अब यहाँ से आपको ऑप्शन दिखाई देगा दूसरा वाला, क्लियर print एरिया, ठीक है। अब ये जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका print एरिया क्लियर हो जाएगा, बाकी आपका पूरा डेटा print होने लग जाएगा। लेकिन आप चाह रहे हो कि भाई print एरिया भी मैं ना लगाऊं और मेरा कुछ और डेटा भी print आ जाए, तो सिंपल आपको ये जो पूरा डेटा है जहां तक आपको print निकालना है वो सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद आपको कंट्रोल पी प्रेस करना है। अब देखो यहाँ पे आपको सेटिंग्स के अंदर ऑप्शन दिखाई देगा ये वाला print सिलेक्शन का। ये print सिलेक्शन वही करेगा जो आपने एरिया सेलेक्ट किया है। अभी देखो कितना पेज आ रहे हैं, तेरह के तेरह पेज आ रहे हैं यहाँ पे। जैसे मैं print सिलेक्शन पे क्लिक करूंगा तो क्या हुआ, आठ पेज जो मैंने सेलेक्ट करे थे वही पेज यहाँ से print होंगे और कोई पेज print नहीं होगा। सो print सिलेक्शन को आप समझ गए होंगे, print सिलेक्शन कितना ज़रूरी है। आप चाह रहे हो कि भाई मेरे को क्या करना है, मेरे को सिर्फ हेडर से लेके ये पाँच जो कॉलम है, छः कॉलम है या दस कॉलम है वो print करने हैं, लेकिन print एरिया ना मुझे बनाना पड़े। तो आपको सिंपल क्या करना है, ये सिलेक्शन कर लो, उसके बाद सिंपल कंट्रोल पी प्रेस करो तो क्या होगा, सिर्फ आपको वही दिखाई देंगे। लेकिन ये सेटिंग्स से आपको यहाँ से चेंज करना पड़ेगा print सिलेक्शन को। अब देखो print सिलेक्शन में भी दो तीन चीज़ें हैं, print एंटायर वर्कबुक और print एक्टिव शीट, ठीक है ना। अब वर्क वर्कबुक पे आप क्लिक कर दोगे तो एक बार में आपकी जितनी सारी शीट हैं, देखो हम बहुत टाइम पे क्या होता है ना, कई सारी शीट्स बना लेते हैं, बीस शीट पच्चीस शीट, और एक बार में हमें print देना है। एक एक करके आप देंगे तो बहुत समय लगता है। ऑफिस में कभी कभी ज़रूरत होती है कि भाई दस की दस शीट बनाई, एक बार में print कर दो। सिंपल ऑप्शन है कि आप दस की दस शीट को एक बार में print करना चाह रहे हो, कंट्रोल पी करो और यहाँ से print एंटायर वर्कबुक पे चले जाओ। अब आपकी जितनी वर्कबुक होंगी, जितनी आपने शीट्स बनाई होंगी, सारी की सारी एक बार में print हो जाएंगी। सो ये चीज़ आपके मैं आशा करता हूँ कि अच्छे से समझ में आई होगी। अब देखो इसमें print एरिया में एक चीज़ और बहुत अच्छी है, क्या अच्छा है मैं आपको बताता हूँ कि आपने देखो यहाँ से चार कॉलम सेलेक्ट कर लिए ऊपर से, ठीक है। अब कंट्रोल को प्रेस किया और नीचे से तीन कॉलम और सेलेक्ट कर लिए, ये इस तरह से, ठीक है।
अब देखो जब भी मैं print दूंगा तो ये बीच वाला सिलेक्शन ना चला जाएगा। print एरिया पे हमने यहाँ से सेट print एरिया किया, अब ये दोनों हमने सेलेक्ट कर लिए। अब मैं print आपको देके दिखाता हूँ। देखो अब देखो क्या होगा, ये दोनों सिलेक्शन मैंने अलग अलग सेलेक्ट करे थे, वो आधा देखो एक इस पेज पे आ रहा है और एक अगले पेज पे आ रहा है। ऐसा भी आप कर सकते हो। कुछ डेटा लिया आपने, अब जो अलग अलग मेरे सिलेक्शन थे ना कंट्रोल के साथ में, उसको एक्सेल ने क्या माना, एक पेज ये बना दिया और एक पेज ये बना दिया। सो, इस तरह से आप अपने print निकालने के एक्सपीरियंस को और भी अच्छा कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ मेरे पढ़ाने का तरीका आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको और भी टॉपिक के बारे में जानना है, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, टेली, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने सभी के लिंक दिए हैं। आगे भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर एक्सेल वर्ड में आप मास्टर ब्लास्टर बनना चाहते हैं तो आप मेरे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। डिटेल में आगे वीडियो में आपको देने वाला हूँ।